में आपको बताने वाला हूँ टॉप फाइव हाइली एडेक्टिव एंड्रॉइड गेम्स के बारे में जो काफी ज्यादा कमाल के हैं तो फिर चलो यार राइड पे बताता हो इन गेम्स के बारे में ओकी जो फर्स्ट गेम है इस लिस्ट में वो है टाइनी आर्चर्स तो यह बिसिकली एक अक्शन गेम है और इस गेम का कॉंसेप्ट यह है कि आपको अपने किंग्डम को गॉबलीन से बचाना होता है और वो भी बो एन एरो के हल्प से तो आपके सामने से बहुत सारे गॉबल आपसे बच के निकल जाता है तो वो आपको मार देगा हाला कि इसमें आपको बहुत सारे ट्रैप्स भी देखने को मिल जाते हैं जिसका आप यूज़ कर सकते हो और अगर आप इस गेम में 18 प्लस फीचर्स इनेबल करोगे तो इसमें आपको बलड मोड एक्स्पोडिंग ब पार्किंग 2 तो यह बैसीकली एक सिमुलेशन एंड कार पार्किंग गेम है ग्राफिस की बात की जाए तो इस गेम की ग्राफिक्स बहुत ही ज्यादा कमाल की है उसके साथ इस गेम में आपको सारे मैनुल कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं जैसे कि इसमें आपको खुद से क इन और सकते हों उसके बाद आप आउट हो जायोगे कार की इंटियर भी बहुत ही ज्याधा अटिल्र है तो काफी ज़्यादा कमाल का पार्किंग केम लगा मुझे तो अगर आपको एक कार पार्किंग फ़संद है तो आपको इस गेम को जरूर से इंस्टॉल को मार कीरों कर हो जाता है जहां पर एक साथ बहुत सारे जॉंबी आ जाते हैं और उस वक्त अगर आप बुलिट से उन लोगों को नहीं मार पाते हो तो आपको सिंपली ग्रेनेट से उन सभी को मार देना है और इस गेम में आपको बेसिकली एक 3D टाइप ग्राफिक्स देखनी को मिल जाता ह तो गेम काफी ज्यादा एडिक्टिव लगा मुझे तो अगर आपको इस तरह के जॉंबी टाइप्स के गेम पसंद है तो आपको इस गेम को एक बार जरूर से ट्राइ करना चाहिए वैसे आपको सारे गेम्स के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे ओकी नेक्स गेम है वो है Mad Skills BMX 2 तो ये एक Bicycle Racing गेम है इस गेम में आपको अपने competitor से race करना होता है और इसमें tracks भी काफी कमाल के होते हैं जहां आपको अपना balance maintain करके गेम खेलना होता है और इसमें आपको 7 different bicycle देखने को भी मिल जाते हैं जिसका आप use कर सकते हो तो काफी सह गेम है, ठ्राइ करके देख सकते हो ओकी जो फिफ्ट और लास्ट गेम इस वीडियो का वो है डाइनो हंटर तो इस गेम में आपको डाइनोसाओर को हंट करना होता है और काफी जल्दी आपको उन सभी डाइनोसाओर को मारना होता क्योंकि अगर आप एक बार भी फायर करते हो तो जितने भी डाइनोसाओर होते हैं वो बुलेट के सौंट से आपके पास भाग के आ जाएंगे और आप पे अटैक कर देंगे और आप मर जाओगे और लेवल फेल हो जाएगा या कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कोई डाइनोसाओर बुलेट के सौंट से भाग जाता है तो ऐसे में भी आप उसे नहीं मार पाओगे और आपका लेवल फेल हो जाएगा तो काफी थ्रिलिंग सा गेम लगता है खेलने में और इसकी डाइनमिक सैडो, हाई डिसलिशन टेक्स्चर और रेलिस्टिक जुरैसिक मॉडल स्कीम को बहुत ही ब्यूटिफुल डाइनोसाओर सुटिंग गेम बनाता है तो गेम काफी अच्छा है ट्राइ करके देख लेना तो बस इतना ही थैयार आज के इस वीडियो के लिए अगर वीडियो पसंद आ गई हो तो ठोको लाइक, कमेंट फेको, शेर करो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ और सनोना अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जादे जादे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा तो मिलते अगले और नए एकसाइटी वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई एंड टेक केर